नमस्कार, आप देख रहे हैं R9 TV. मैं हूं आपके साथ आशिमा त्यागी और बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर के साथ। तो जम्मू kashmir में हालात सामान्य हो रहे हैं, तो प्रशासन पूरी तरह से सतर्क है। सरकारी दफ्तर और स्कूल जो है वो श्रीनगर में खुल गए हैं। तो ये बड़ी खबर इस वक्त की आपको हम बता रहे हैं। आपको बता दें कि प्रशासन पूरी तरह से सतर्क हो गया है और लोगों से अफवाहों पर ध्यान न देने की अपील प्रशासन की तरफ से की गई है। तो जम्मू kashmir में हालात सामान्य हो रहे हैं। श्रीनगर में आज से स्कूल और सरकारी जो दफ्तर हैं वो खुल गए हैं। तो करीब 14 दिन बाद घाटी में स्कूल कॉलेज खुले हैं। किसी भी तरह के हालातों से निपटने के लिए सुरक्षा बलों को मुस्तैद रखा गया है। तो प्रशासन पूरी तरह से सतर्क है। जम्मू kashmir के गृह विभाग ने बयान जारी कर अफवाहों पर ध्यान न देने की अपील की है। तो प्रशासन की तरफ से सभी ग्राहकों को रसोई गैस की होम डिलीवरी सुनिश्चित की गई है ताकि लोगों को किसी भी तरह की परेशानी ना हो। बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे और एक और बड़ी खबर का रुख यहां पर करेंगे। तो चुनाव से पहले भागवत ने फिर फोड़ा आरक्षण बम। तो चुनाव से पहले एक बार फिर से आरएसएस के प्रमुख mohanbhagwat ने आरक्षण पर चर्चा की जो वकालत है वो की है और उनकी तरफ से कहा जा रहा है कि आरक्षण पर सौहार्दपूर्ण वातावरण में विमर्श होना चाहिए। पूरा विमर्श असली मुद्दे से भटक गया है। तो आरएसएस प्रमुख mohanbhagwat ने एक बार फिर से आरक्षण पर चर्चा करने की वकालत की है। भागवत ने कार्यक्रम में कहा कि जो आरक्षण के पक्ष में है और जो इसके खिलाफ है उन्हें सौहार्दपूर्ण वातावरण में इस पर विमर्श करना चाहिए। संघ प्रमुख ने यह भी कहा है कि उन्होंने आरक्षण पर पहले भी बात की थी, लेकिन तब इस पर काफी बवाल मचा था और पूरा विमर्श असली मुद्दे से भटक गया था। तो संघ प्रमुख ने इससे पहले पिछली बार बिहार चुनाव के दौरान आरक्षण के मुद्दे को उठाया था, तब बीजेपी को हार का मुंह देखना पड़ा था। तो चुनाव से पहले एक बार फिर से भागवत की तरफ से आरक्षण जो बम है वो फोड़ा गया है। आरक्षण पर चर्चा की जो वकालत है वो यहां पर की जा रही है। और बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे और एक और बड़ी खबर का रुख करेंगे। rajthackre की मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही हैं। तो एक बार फिर से rajthackre मुश्किलों में घिरे हुए हैं। कोहिनूर इमारत मामले में राज पर शिकंजा कसा जाएगा, तो इसके लिए नोटिस जो है वो rajthackre को दिया गया है। तो एक बार फिर से मुश्किलों में घिरते हुए rajthackre. तो मुंबई में कोहिनूर इमारत मामले में rajthackre की जो मुश्किलें हैं वो बढ़ गई हैं। प्रवर्तन निदेशालय ने महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के संस्थापक rajthackre को नोटिस जारी किया है। तो जांच एजेंसी ने rajthackre को 22 अगस्त को पेश होने को कहा है। तो अब इस पूरे मामले में rajthackre की जो मुश्किलें हैं वो बढ़ गई हैं।
पुलिस की गिरफ्तारी के डर से फरार हुए बिहार के बाहुबली नेता और निर्दलीय विधायक anantsingh की तरफ से एक वीडियो जारी किया गया है और इस वीडियो में उन्होंने अगले तीन से चार दिनों में कोर्ट के सामने सरेंडर होने की बात कही है। तो ये वीडियो खुद anantsingh की तरफ से जारी किया गया है। तो anantsingh ने कहा है कि वो गिरफ्तारी के डर से भागे नहीं हैं, बल्कि अपने बीमार दोस्त को देखने के लिए कहीं गए हैं। तो शनिवार की रात पटना पुलिस ने anantsingh को गिरफ्तारी के लिए उनके घर पर दबिश दी थी। anantsingh को इसकी भनक लग चुकी थी और वो पिछले दरवाजे से फरार हो गए थे। तो पुलिस की गिरफ्तारी के डर से फरार हुए anantsingh की तरफ से एक वीडियो जारी किया गया है और इस वीडियो के माध्यम से उन्होंने ये बात कही है कि तीन से चार दिनों में वो कोर्ट के सामने सरेंडर कर देंगे और साथ ही उन्होंने ये बात भी कही कि वो पुलिस की गिरफ्तारी के डर से भागे नहीं फिर रहे हैं, बल्कि वो अपने दोस्त, बीमार दोस्त का हालचाल जानने के लिए पहुंचे हैं। यमुनानगर में पहुंचे सीएम manohar लाल की तरफ से पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा के बयान पर पलटवार किया गया है। उन्होंने कहा है कि ना नौमन तेल होगा और ना राधा नाचेगी। तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा के बयान पर पलटवार करते हुए भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने जो बयान दिया था सीएम manohar लाल की तरफ से उस पर पलटवार किया गया। तो उन्होंने कहा कि अपने परिवर्तन महारैली में भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने यह कहा था कि अगर प्रदेश में उनकी सरकार बनेगी तो वो चार उप मुख्यमंत्री बनाएंगे। तो सीएम manohar लाल इसी बयान पर चुटकी ले रहे थे और उन्होंने कहा कि ना तो नौमन तेल होगा और ना राधा नाचेगी।
अगर बहुत बड़ा होता है तो उस अगर के बहाने, अगर के सहारे वो चलते रहे। अगर ये होगा तो वो होगा, ना नौमन तेल होगी ना राधा नाचेगी।
सर ये भी कहा कि पाँच हजार रुपए पर पेंशन दी जाएगी। Sir please.
ना नौमन तेल होगा, ना नौमन तेल होगा, ना राधा नाचेगी।
बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे। सीएम manohar लाल की janashirwadyatra नारायणगढ़ पहुंच चुकी है, जहां लोगों ने उनका जोरदार स्वागत किया। तो वहीं सीएम manohar लाल की तरफ से 2019 विधानसभा चुनावों को लेकर लोगों से 75 पार लक्ष्य प्राप्ति के लिए आशीर्वाद भी मांगा। तो इस दौरान लोगों से रूबरू होते हुए सीएम manohar लाल काफी उत्साहित भी नजर आए। तो सीएम ने कहा कि उन्होंने पूरे मन से जनता की सेवा की है और अगर आपको ये सरकार पिछली सरकारों से अलग लगी हो और हमारा काम अच्छा लगा हो तो हमें अपना आशीर्वाद दें। तो नारायणगढ़ पहुंची थी janashirwadyatra, जहां पर सीएम manohar लाल ने 75 पार का लक्ष्य प्राप्त करने के लिए जनता का आशीर्वाद मांगा। तो साथ ही लोगों से अपील की कि अगर इस सरकार से आप खुश हैं तो आप हमें अपना आशीर्वाद दें।
उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का मंत्रिमंडल का विस्तार टल गया है, जिसकी वजह अभी तक नहीं बताई गई है, लेकिन ये कयास जरूर लगाए जा रहे हैं कि जल्द ही मुख्यमंत्री योगी के मंत्रिमंडल का जो विस्तार है वो होगा। इससे पहले अमित शाह की तरफ से इस पर मुहर लगा दी गई थी, लेकिन फिलहाल ये विस्तार टल गया है। तो खबर के मुताबिक योगी अपने मंत्रिमंडल में करीब 12 मंत्री शामिल कर सकते हैं। चर्चा ये भी है कि कुछ मंत्रियों को उनकी परफॉर्मेंस के आधार पर तरक्की दी जाएगी, जबकि कुछ मंत्रियों को हटाया भी जा सकता है और कुछ के विभाग जो हैं वो बदले जा सकते हैं। तो फिलहाल मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का मंत्रिमंडल विस्तार टल गया है। हालाँकि वजह जो है वो सामने नहीं आई है, लेकिन ये जरूर कहा जा रहा है और कयास लगाए जा रहे हैं कि जल्द ही योगी सरकार में मंत्रिमंडल का विस्तार होगा। करीब 12 मंत्रियों को जो है इसमें शामिल किया जा सकता है, तो कुछ को जो है विभाग जो है बदले जा सकते हैं, तो वहीं कुछ मंत्रियों को हटाया जा सकता है और नए चेहरों को जगह दी जा सकती है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ gorakhpur दौरे पर हैं, जहाँ उन्होंने जनता दरबार लगाकर लोगों की समस्याएँ सुनी और इस दौरान कई समस्याओं का मौके पर उनकी तरफ से निपटारा भी किया गया। तो इस दौरान लोगों से रूबरू होते हुए योगी आदित्यनाथ की तरफ से लोगों की समस्याएँ सुनी गई। तो योगी ने सूर्यकुंड धाम मंदिर के दर्शन भी किए। इसके बाद कई परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास सीएम की तरफ से किया गया। तो आपको बता दें कि gorakhpur दौरे पर हैं आदित्यनाथ और जहां पर उन्होंने जनता दरबार लगाया और लोगों की जो समस्याएं हैं वो उनकी तरफ से सुनी गई। तो योगी ने सूर्यकुंड धाम मंदिर के दर्शन भी किए और इसके बाद कई परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया। कानून बनने के बावजूद teentalak के मामले थम नहीं रहे हैं। यूपी के kasganj से ऐसा ही एक मामला सामने आया है, जहां पर एक पति ने अपनी पत्नी को teentalak इसलिए दे दिया कि महज वो अपने मायके से पैसे नहीं लेकर आई थी। तो यूपी के kasganj से ये खबर है, जहां पर teentalak का मामला सामने आया है और पति ने पत्नी को इसलिए तलाक दे दिया क्योंकि उसने मायके से पैसे लेने से इनकार कर दिया। तो जिसके बाद उसने अपनी पत्नी की पिटाई कर दी, महिला ने इसकी शिकायत थाने में कर दी और इस बात से नाराज होकर पति ने उसे तलाक दे दिया। तो कानून बनने के बाद भी teentalak के जो मामले हैं वो थम नहीं रहे। यूपी के kasganj से ही खबर है, जहां पर एक महिला के पति ने उसे इसलिए तलाक दे दिया क्योंकि उसने मायके से पैसे लेने से इनकार कर दिया, जिसके बाद पति की तरफ से महिला की पिटाई की गई, बदसलूकी की गई। हालाँकि अब इस पूरे मामले में पुलिस जांच की बात कर रही है।
नहीं तो वो कमाते हैं, नहीं काम वाम करते हैं, दारू पीते हैं, जुआ खेलते हैं, बहुत ज़्यादा नाटक करते हैं। एक लाख रुपया मैं पहले एक दफ़ा दिलवा चुकी हूँ अपने घर वालों से, उसके बावजूद भी अब वो फिर दोबारा मांगते हैं पैसा। या तो पैसा लेके आओ या क्या कहते हैं मुझसे बिल्कुल नेरा फेरा कर लो, तलाक ले लो। हर बात बात पे तलाक की कहते हैं मुझसे। और उसके बावजूद भी सात बच्चे हैं, नहीं कमाते हैं, नहीं कुछ करते हैं साथ में। बहुत परेशान करते हैं और मैं जो जी में आता है वो करते हैं और मारते हैं बेइंतहा से ज़्यादा।
खबरों में आगे बढ़ेंगे। हरियाणा समेत कई राज्यों में बारिश का कहर बरकरार है और इसी बीच अंबाला के मुलाना में मारकंडा नदी भी उफान पर है। इलाके में बाढ़ जैसी स्थिति है और ऐसे में कई जो गांव हैं वो जलमग्न हो गए हैं। तो बारिश का कहर किस तरह से बरपा हुआ है वो आप तस्वीरों में देख रहे हैं। तो अंबाला सहारनपुर नेशनल हाईवे तक बाढ़ का जो पानी है वो पहुंच गया है। आसपास के जो गांव हैं वो जलमग्न है। तो वहीं सफर करने वाले जो लोग हैं वो फंसे हुए हैं, वो आप तस्वीरों में देख रहे हैं। तो जिला प्रशासन ने हाई अलर्ट जारी किया है। तो गांव को, गांव के लोगों को जो है वो सुरक्षित जगहों पर जाने की सलाह दी जा रही है। पानी के तेज बहाव के चलते नेशनल हाईवे 344 बंद कर दिया गया है। तो लोगों को आवाजाही में दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। तो वहीं अंबाला के पास मुलाना में बारिश के चलते मारकंडा नदी भी उफान पर है, जिसके चलते बाढ़ का जो पानी है वो इन इलाकों में पहुंच गया है। आसपास के जो गांव हैं वो जलमग्न है। वहीं सफर करने वाले जो लोग हैं वो फंसे हुए हैं। तो अंबाला सहारनपुर नेशनल, नेशनल जो हाईवे है वहां पर बाढ़ का पानी है वो पहुंच गया है, जिसके चलते नेशनल हाईवे 344 को बंद कर दिया गया है।
पानी तो नियर अबाउट बांध के नज़दीक ही आ गया है। पिछली दफ़ा से तो कम है, लेकिन अभी भी कह रहे हैं कि पानी और आएगा। अगर और पानी आता है तो उससे और भी ज़्यादा दिक्कत बढ़ेगी। प्रशासन ने बहुत अच्छा काम करा है, बट जो थोड़ा रह गया है, जो बांध आगे बनाया गया है, वो भाई साहब के कहने के मुताबिक उसको पक्का करना चाहिए, उस पर जाल वगैरह लगना चाहिए।
और अब खबरों में आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे बेंगलुरु की। बेंगलुरु से एक दिल दहला देने वाली तस्वीर सामने आई है। बेंगलुरु से एक दिल दहला देने वाली तस्वीर सामने आई है, जहां पर एक नशे में धुत कार चालक ने कंट्रोल खो दिया और गाड़ी फुटपाथ पर चढ़ा दी। तस्वीरों में आप देख रहे हैं कि किस तरह से एक झटके में ये गाड़ी फुटपाथ पर आती है और वहां खड़े लोगों को टक्कर मार देती है। तो कार की चपेट में आने से कुछ लोग घायल हो गए। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि बेलगाम कार ने किस कदर कोहराम मचाया। फिलहाल पुलिस ने कार चालक को हिरासत में ले लिया है, घायलों को अस्पताल में भर्ती करवाया गया। तो बेंगलुरु की पूरी घटना, जहां से दिल दहला देने वाली तस्वीर सामने आई है।
तो वहीं बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जगन्नाथ मिश्रा का निधन हो गया। वो काफी लंबे वक्त से बीमार चल रहे थे और दिल्ली के एम्स में उनका इलाज चल रहा था। तो दिल्ली में उन्होंने आखिरी सांस ली। बयासी साल की उम्र में उन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया। तो बयासी साल के जगन्नाथ मिश्रा तीन बार बिहार के मुख्यमंत्री रह चुके थे। 1975 में वो पहली बार बिहार के मुख्यमंत्री बने थे और दूसरी बार 1980 और आखिरी बार उन्नीस सौ नवासी से 1990 तक बिहार के मुख्यमंत्री रहे। तो जगन्नाथ मिश्रा एक दौर में बिहार के सबसे असरदार नेताओं में से शुमार थे। बाद के सालों में चारा घोटाले में लालू यादव के साथ कोर्ट ने उन्हें दोषी ठहराया था। उनके निधन पर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने दुख जताया है। आपको बता दें कि जगन्नाथ मिश्रा इंदिरा गांधी के भी बेहद करीबी थे और अब उनके निधन से पूरे देश में शोक की लहर है। और इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आगे भी जारी खबरों का सिलसिला आप देखते रहिए R9 TV.